तो दोस्तों कई स्टोरी कई दुनिया के सामने फेस और सच को छुपाना जूट को उभार के दिखाना यह कई चीजें आज कल यूटूबर लोग कर रहे हैं ऐसे एक सक्स के साथ बैठा हूँ जहां पर आपको बताएंगे अपने जिन्दगी के एक जर्णी के बारने में कैसी करोशी आए और इनका माल्ता रिफ्यूजल आप लोगो साथ पता होगा है इनका नाम जो है अब सब जानते भी है हारून नाम है एंके जिसम के आईडी है को होली शिनर के नाम से और काफी फेमस थे जब हम वीडियो साथ में बनाते थे इंडिया में तो दोस्तों हुआ ऐस करोशी आने के पाद इनके साथ जो हुआ आप सब को जाना जरूरी है कि जब खुद से जौब खोशते हैं खासकर एक ऐसी कंट्री में जहां पर अपको को सपोर्टिंग नहीं हो तो कैसे कैसे प्रॉल्म फेस होता है इनके साथ तो चलो हम थे और हमारे दोस्ती इनका नाम ह हारून है बहुत गài murders मलें सेमिनार मै आप अरे मिया घर जमा किया था आप अपने क्रोश साथा ना जहां किय कि आ पर देख आप काम करता हम यह जाननाजाता हूं हारून की तचुईशन आपके साथ हुआ करोशी ब सित से में कोजनी के लेदे गई बाद शाया है कि कि ना क्रोशे में हुआ फिर हम बात करेंगे किसे आपको सपोर्टीव ने सपोर्ट किया बताइए कैसे कैसे शुरुवात होती चीजों मैं मेरी पहली जरनी होई 27 मही को जब मैं यहां करोशे आया उसके बाद मैंने 10-15 दिन नोकरी करी फिर उसके बाद वह नोकरी चले गई मेरी अच्छा ठीक है फिर उसके बाद क्या हुआ कि मुरें ने मेरे को बोला कि अभी वह तुमको रखा है वह तुमको काम पर रखना नहीं चाहता है तो आप अपने से जागे दूसरे नोकरी ढूंडिये कि मैं 20 दिन तक कि यूटूबर है जितने वी यूटूबर है उनोसब को मैसेज भी किया ह revekl के ह्आं एक्छी मेरे पस जौब नहीं है मैं जौब की घलास में हूँ बहुत से कि आप सोच नहीं सब्सक्राइब आप आया थे और मैं खुद घबरा गिया था मैं चाहता हूं कि उसको थोड़ी सी ऐसा चीजों में बताई था कि लोगों को समझ में आप किस जगह रहते थे अब जैसे आप मान लीजे आपनी पार्टी जैसे बड़े-बड़े लोगों में जाते हैं उस नावडार वैसे की साल मैं आचे मैं टाई में फैमली के साथ जाते मैं उस जगहरा वहांसाब करूं तो आपको बस के लिए भी बस पकड़नीया था आपको चार किलो मेटर पैदल दाना पड़े आपको आपके साथ होता था अब रात को क्या मेरे घर के पीछे से जंगल स्टाट होता था ता जानोरों को साउंड भी आता था और मैं एक्चुली पूरे घर में साथ-टार वाला बहुत बाप में तो देखा होगा और मैं वहां अकेले रहता था वह मेरा देल जानता था रात को मेरे को रातों को नीन तक नहीं आती थी और आइटिंग मेरे को जहां तक मालूमात पड़ा था आप डिप्रेशन में चले गया थे बिल्कुल मैं तीन तीन चार चार नीन के मेरे को बोला गया कि आपको खार्प रहंता नगे प्रेशन में चांण में तो अरड यौन इति खेशन के क्लेशारेशन में तौके आपको बोलागिया Tea कि आपको कíz तेक्स के बाद आपको बा नियुक्त थे सथेotta था उसके पास डिसाइड हुआ था कि आपको पर वीक खाने के पैसे मिलेंगे कि आप जब यहां आते हो तो आपको फूड का बहुत प्राबलम हो था क्योंकि यह लोग बहुत अलग तरीके से खाना खाते हैं उन्होंने बोला कि आपको पर वीक 30 euro हम दे देंगे कि अपर वीक दिया तो उसने जब मेरको दूसरी जगे भेजाना काम करने के लिए तो उसने स्थाटिंग में 20 euro दिया मेरको फिर बोला कि मेरा महिना पूरा हो चुका है पहले डिसाइड आपको फूड का एडवांस में पेमेंट कर देंगा तो नहीं दिया उन्हों महिना पू स्टोरी क्या है मतलब आपको क्यों छोड़ना पड़ा क्या रीजन था छोड़ने एक्चुली में एक तो महां पर लेंग्वेज समझ में नहीं आती थी किसी की भी बहुत प्रॉब्लम वहां पर किसी को इंग्लिस बोलनी नहीं आती ठीक है ठीक है आप कुछ बोलते वह कुछ रहा हूं अब आपकी सेल्री चार यूरो से घटा के 3.5 यूरो कर रहे हैं मैंने पूछा ऐसा क्यों तो बोले कि शेषु मिलने वाला था व आपको शाड़े 500 मिलता हां अब बोले कि हम आपकी सेल्री 3.5 यूरो पर आवर कर रहे मैं निका जो भी आता है एक्चुली एक मही बोले कर दे रहा हूं और मैं उसको चार यूरो पांच यूरो दे रहा हूं अगर आप बहुत से लोग होगे वीडियो देखेंगे वो खुद कमेंट कर देंगे कि हमारे साथ भी ऐसा होता है अच्छा एक बात हरु मैं जाना चाहूंगा कि जब नौकरी खोजने की बात आई तो आपने काफी यूटुबर को कांटेक्ट को मैसेज किया उसके बाद अगर मैं आगर गलत नहीं हूं तो मैंने आपको बोला कि आप मेरे दो बंदे हैं जिन अपने करो आपको मदद नम्सेलिए इस इसको मैं डीटेल में बताता हूं मैंने इनको मैंसेज किया था नहीं को खाने की इच्छा नहीं होती है नोखरी नहीं है फागलों की तरह बटक रहा हूं इदर उदर उन्होंने मेरे लिए जॉप की बात कि और उपर वाले की दुआ से और दोनों भायों की मदद से अभी मैं बहुत अच्छी नोखरी पहूं मतलब जो पहले सेलरी दे रहा था ना उसकी डवल सेलरी अभी मेरे को अच्छा हां बहुत मतलब आप समझे कि अगर आपको साड़ी चेसुन तरह लगवा हजार बारा सब्सक्राइब बिलकुल अभी उन्होंने जो मेरे को नोगने दिला है यहां कमेंट फालतू में लोग नह पैसा लिया उन्होंने मेरे से कोई चाहिए फिरी में जी मतलब आप कह सकते हैं कि हुमिनिटी बैग्रांट आपकी मदद की बिलकुल भायों से भी बढ़के मदद की अभी आप डिप्रेशन के सिखा नहीं अभी मैं बिलकुल चैन्स सोता हूं मैं आपके साथ एक नाइट रुक चुका हूं तो मैंने आपको फिल किया है कि आप बहुत सुकुन चे सो रहे थे बिलकुल और सुबह आपने रोटी भी खाया सबजी भी खाया और हम थोड़ा था बाहर भी निकले तो हम दो आप तो मतलब आप यह कहना चाहते हो आप क्या एडवाइस करना चाहते लो कुछ भी करना है ना तो आपको अपने ओनर को बोलना पड़ेगा सपोर्ट नहीं मिलेगा बिल्कुल नहीं ओनर फ्री रहेगा तो आपको जवाब देगा वारा एजनसी के तुरु आया चलो मैं कहता हूं अगर मेरे को कुछ प्रॉबलम है तो मैं एजनसी को फोन कर सकता लड़के को यह प्रॉबलम अब सोचो आप डारेक कंपनी में हो आप ओनर को फोन कर रहे हो मैसेज कर वह जवाब नहीं दे रहा आप कुछ नहीं कर सकते क्या करोगे और मानलों आपके पास पैसे नहीं है ठीक है आपको पैसों की जुरूत है एजनसी के मतलब एजनसी तो क क्या उसको टी या नहीं करना पड़ता है जॉब्ठेंज करने कर जिसाफने जॉब्ठेंज करना है हम एक कमपणी में के आप बी जाना है कर दूँंगा यह याओ पुलिस को पुलिस को मैं यह जा रहा है कि तोним हो तो फुली कार्ड तो पुलीस वाले टियाट सी काड्ट ले लेते हैं ले Consider तो एक बात बता ही मुझे मुझे यह नहीं पता रूड़ीर जुल यालेज किuster थी इückनी आ पता पार कें इदे तो क्यार का स्चेरंब हो रहा है तो 지금까지 फुर्ण वराज दिन जो इलाका है ना वहां क्या वर्क पर्मिट एक महने के अंदर आ जाता है एजली ठीके पर हमाँ फिंगर प्रिंट लेट होते हैं ओके ठीक अगर अगर जैसे उसने वराज दीन से कैंसल किया तो कि अवाज साथ दिन में ऐसा जाता है मेरे एक साथ दिन से बाद सब्सक्राइब कर सकते हैं तो मतलले लीगल हो गया आपको पुलीस पड़े चाहिब के पास दिखाने के विए कुछ होना जागर अगर आपके पास टीयर ची नहीं है ताब उसको आपश को इसको भीवाट जोुद से ऐर साना कहा लूख मंतली कितना एक्सक्रीड करने करता है कि मेरे जैसे जहां पर था में मार्केति जानने में बहुत आला तो नंब सब्द्टारां से और सब्सक्राइब अश्रॉल घर कंपनी करता है प्लदों के ड differs कना चाहते हैं अगर खुछ तो आपकी पहुंच अप डिस इतनी होनी चीज़ कि कल को आपको फसो तो आपकी कोई मदद कर सकें यहां कोई आपकी मदद कि आपके साथ जो हुआ है वो दुनिया को मालूम पढ़ना चीए कि कैसे आपको बोला गया सैलरी तना मिलेगा इतना बोलने लगे जब थोड़ा दो तीन में देखा कि बंदे का पैसा जादा और कम करने लगे उसको प्रेशर करें लेगे लिकिन चीज़ बोलूगा जो करेंगा आपको एंप्रूर्य से दरने कि अगर अगर यह किया है अपने किसी का कुछ लूट अनी है तो तबरेश मली का आप कौल कर सकते हो और तबरेश मली इस जितना भी हो गाल मदद करने के को सिच करूँगा अपने भाइयों के ले हमेंसा खड़ा रहता हूं तो मुझ आपको एक एडवाइस दोंगा जब तक आपका अगर आपने मूड बना लिया आपको क्रोशिया ही जाना है और आप या वीजा का इंतजार करे या वर्क परमित का तो आप थोड़ी थोड़ी क्रोशियन सीखना स्टार्ट कीजिए वह आपको यहां पर बहुत बेनिफिट मिल किसी एजन्सी से काम करें और वीजा उसके हाथ में नहीं है आप एक काम करो थोड़ी थोड़ी लेंग्वेज सीखो तो आपको उसका बहुत बहुत बेनिफिट में आपको बहुत अच्छा है और हाँ मैंने भी गौर किया है कि जब हम टेक्सी में बैठते हैं हम लोग कि उस देश की कल्चर की उस देस की डाइवर्सिटी की उस देश में जो तरक्की हो रहा है उंज दो तरक्की में आप लोग परते हो अपना टैक्स पे करते हो तो आपसे खुश होते हैं तो जतने बीडियो इंडियन लोग है पाकिस्तानी नेपाली हमारे बांगलेशी प्रफ़ों करो इनके लौ के हिसाब से चलो तो देश भी आपको सपोर्ट करता है और सबसे बड़ी बात है कैसे देश में बैठे हो एक सपने लेकर आयो यह पर उस सपनों को पूरा करने के लिए देश को सपोर्ट करना जरूरी है जिस भी देश में माल्टा हो पुर्टुग करने हमें और इंफोर्मेशन बहुत साही लोगों को तक पहुंचना जरूरी है क्रोश्या के बारे में तो जोस्तों फिर से बता दे तो मैं सेंट्रल नंबर जो आप भूल गया हूंग वाटसब का डबल नाइन डबल यह आपका दिल्ली का जर नंबर है डबल नाइन डबल तो त्री डॉल फाइट फोर और दुबाइका नंबर 05649-3584 यह वीजास मली का जी मेल डोट पर कॉंटेक कर सकते यह तब्रेज मली घंटेक कर ऑफिशल के इंस्टाग्राम पर मैसेट डॉप कर सकते थांक्यू वेरे माल जाते जाते चैनल को लाख सेकते हैं वीडियो को से एंटे यह यह तावियो ताविम दिंसे पुसर कर दो कर दोट